दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा कि न्यू इंडियन स्पिट्ज जब भी आप लोग लेते हो तो क्या केयर करना है पहला दिन, क्योंकि लोग पहले दिन ही गलती कर देते हैं और पार्वो वायरस वगैरह हो जाता है। अभी आप चैट देख रहे हो कि नया पप्पी बेचारा ने लिया, उसको पार्वो वायरस हो गया और पप्पी बचा नहीं। हमारे पास बहुत ही प्यारी सी इंडियन स्पिट्ज है, उसका यहाँ पे देखिए पप्पी है, बहुत ही अच्छा सा पप्पी है, मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे। और हमारे पास ये भी पप्पी है, जिनको लेना होगा डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप लोग मेरे से कंसल्ट कर सकते हो। बिहार में हो जाएगा, दिल्ली में भी डिलीवरी हो जाएगा, आसपास डिलीवरी हो जाएगा बिहार के आसपास। तो दोस्तों, नया इंडियन स्पिरिट्स में क्या होता है कि उसको सबसे पहला दिन लोग गलती क्या कर देते हैं खाने पिलाने में कि उसको गाय का दूध दे देते हैं या फिर बकरी वगैरह कुछ भी दूध दे देते हैं पानी में भी फेंट करके। तो इससे क्या होता है कि डॉग को लूज मोशन हो जाता है और जैसे ही लूज मोशन होगा इसका इम्यूनिटी कमज़ोर होगा और साथ ही साथ जो पार्वो वायरस है वो भी पकड़ने का डर रहता है। अगर पार्वो वायरस आसपास नहीं है तो उससे क्या होगा कि डॉग के बॉडी में वाटर की कमी हो जाएगी, जिससे डॉग कमज़ोर दिखने लगेगा, सुस्त दिखने लगेगा और फिर आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा और डॉग जितना सोता है उससे भी ज़्यादा सोएगा और बहुत ज़्यादा लूज हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग को नॉर्मल में कोई सजेशन चाहिए, इधर आजा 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 आजा, गुड गर्ल परी, आजा आजा आजा, हम्म, नो नो बैठ बैठ, इतना ज़्यादा प्यार कर रही है, देख सकते हो। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग को नॉर्मल में कोई सजेशन चाहिए डॉग को कैसे केयर करना है या फिर पहला दिन लाए हो, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक होगा, उस लिंक पे आप लोग पेमेंट करके मेरे से बात कर सकते हो, मैं आपको कॉल बैक कर लूँगा। तो चलिए मैं आपको दूसरा चीज़ बता रहा हूँ कि जब भी आप लोग नया पप्पी लेते हो तो फिर उसको आप लोग डॉक्टर के पास ले जाते हो वैक्सीनेशन के लिए या फिर दुकान में ही इधर उधर घुमाते हो। दोस्तों, दुकान में क्या होता है कि बहुत सारे लोग आते हैं, कुछ ट्रीटमेंट करवाने के लिए आते हैं, कुछ सामान लेने के लिए आते हैं, कुछ दवाई लेने के लिए आते हैं। वैसे ही में क्या होता है कि बहुत सारे लोग का डॉग जिसको पार्वो वायरस हो चुका है, हाथ में पार्वो वायरस लगा हुआ है, वो आकर के काउंटर छू दिए, कोई प्रोडक्ट छू दिए, अब वहीं पे आप लोग भी हाथ छू देते हो और उसके बाद मुंह में लगा दिए। तो जैसे ही आप लोग घर पे पप्पी लाओगे, चार दिन पाँच दिन छः दिन के बाद उसको पार्वो वायरस हो जाएगा और फिर मरने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब दोस्तों, हमारे पास देख सकते हो कितना प्यारा सा पप्पी है। हम अपने घर पे किसी दूसरे आदमी को आने नहीं देते हैं, या फिर हम जहाँ पर भी हम पप्पी को रखे हुए हैं, ऐसा लोग जो डॉग पाले हुए हैं या फिर जो डॉग रखे हुए हैं, मैं उसको कभी मिलवाता ही नहीं हूँ इस डॉग से, क्योंकि इससे भी इसको पार्वो वायरस हो सकता है और मैं जिसको दूंगा उसके यहाँ पे काफ़ी खतरा हो सकता है। अब दोस्तों, तीसरा चीज़ ये कि जैसे ही घर आप लोग ले जाते हो तुरंत इसको पानी मत दीजिए, तुरंत खाना पीना मत दीजिए, ये सब बहुत ज़्यादा गलती हो जाता है, डॉग स्ट्रेस में चला जाता है, जिसके कारण कई सारे मुसीबत आपको देखने पड़ सकते हैं। चौथा चीज़ दोस्तों, जब भी नया पपी होता है तो कुछ ना कुछ मुंह में खाने का चबाने का आदत होता है।
तो जहाँ भी रखिएगा बहुत ही ध्यान से देखिएगा कि वो मिट्टी वगैरह अगर खा लिया तो पेट में उसको प्रॉब्लम हो जाएगा। दोस्तों पेट का कोई भी प्रॉब्लम डॉग को तीन महीने तक नहीं होना चाहिए। वैसे तो कभी नहीं होना चाहिए ज़िंदगी में, लेकिन तीन महीने में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि तीन महीने तक डॉग इतना ज़्यादा कमज़ोर होता है ना कि जब तक आप उसको ट्रीटमेंट करवाओगे, ट्रीटमेंट से रिकवर होगा, बेचारे का जान चला जाएगा। इसीलिए प्लीज़ आप लोग तीन महीने तक डॉग को कोई भी एक्सपेरिमेंट मत करिए। और दोस्तों जब भी आप स्टार्टिंग में लाते हो तो यहाँ पे देख सकते हो उसको स्टार्टिंग में खाने के लिए आपको क्या देना है, तो स्टार्टिंग में आप लोग उसको खाने के लिए सेरेलैक दे सकते हो। आदमी वाला ये जो सेरेलैक आता है उसको पानी में मिलाइए, कैसे बनाना है इस पैकेट के पीछे लिखा हुआ रहता है, वो बना करके उसको खिलाइए। और फिर इसका डिवॉर्मिंग करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों डिवॉर्मिंग आपको कर ही देना है, डिवॉर्मिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो छोटे पपीज़ में वॉर्म्स होते ही होते हैं और वॉर्म्स के वजह से भी डॉग का खून का कमी हो सकता है और डॉग मर भी सकता है, इसलिए डिवॉर्मिंग इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट. अब दोस्तों इसके बाद कुछ दिन के बाद 10-15 दिन जब वो सेरेलैक खा लेगा अच्छे तरीके से, उसके बाद आप लोग स्टार्टर खिलाइए। स्टार्टर कौन से कंपनी का आपको देना है या फिर सेरेलैक कौन सा कंपनी का देना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, बेस्ट प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों starter Pedigree, Drools, Focus, Royal Canin या फिर जो कैनिन क्रिक का आता है, कोई सा भी आप अपने बजट से दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्यारा सा पप्पी है। अगर और दोस्तों ऐसे ही नहीं, बहुत सारे ऐसे टिप्स हैं, ट्रिक्स हैं जिससे आप अपने प्यारे से पप्पी का केयर कर सकते हो। चलिए हम इसके मदर को बुलाते हैं। काफ़ी दूर चली गई है घूमते घूमते, लेकिन फिर भी मैं बुला रहा हूँ। चलो ये ले, देखो देखो कितने दौड़ के आएगा। ये come on good girl, you are a good girl. हाँ तुम्हारा तुम्हारा बच्चा देखो कितना दूर आता है, देख सकते हो। हम्म आजा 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 मेरे बउआ। तो देख सकते हो कि कितनी प्यारी सी है। दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग कहीं डॉग ले रहे हो तो किसी अच्छे लोग से लीजिए जो आपको बाद में भी गाइड करे और डॉग रखने में भी आपको मदद करे, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ओरिजिनल ब्रीड दे। यहाँ पे मेरे पास देख सकते हो, जो मैं दूंगा लॉन्ग कोट दूंगा और गारंटी के साथ दूंगा कि ये आपका लॉन्ग कोट में ही जाएगा और इंडियन स्पीड ही निकलेगा, सिंगल कोट में कभी नहीं जाएगा आपका डॉग। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन। दोस्तों हम दोस्तों हमारे चैनल पे ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आते रहते हैं डॉग से केयर के लिए, टिप्स के लिए। अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसा ही सब्सक्राइब होगा, एक भी रुपया नहीं लगता है। अगर आप लोग फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कर लीजिए, ऐसा ही फॉलो होगा। हम लोग मिलते हैं बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।